बाई पहले तु मुझे ये बताओ लोग कपड़े क्यों पहनते हैं अपना समान ढखने के लिए यस और नो तु अब इन दीदी का कपड़ा पानने का स्टाइल लेखो यार मुझे तो वो लड़के समझ में नहीं आती जो कहती है मैं कैसे भी कपड़े पेनू मेरी मर्ची अरे जीदी तुम कपड़े कुछ भी पेनो लेकिन तुम्हारा समान तु पूरा कवर होना चाहिए या फिर तुम्हें लगता है कि जितना मोडे नेगेसन फॉलो करें जो उतना ही लोग तुम्हारे दीवाने होते जाएंगे कुछ लड़कें नॉट सारी बट कुछ लड़कें केवल यही लगता है कि उनका इजट सिर्फ नीपल और पूसी ढटने तक ही है बाकि पूरे बोड़ी को यह कैसे भी फ्लेक्स करें वो थोड़ी इनकी इज़त में आत अच्छा वह हमें दिख रहे तो कितनी शैंटा और कितनी अटेंशन सीकर बनी है तो जली से मुझे बताओ कि तुम्हारे क्या क्या हमें विश्यस है हमारी विश्यस यह है कि पूरे बदन में कपड़े पहल और जो तू समझ रही है वैसी विशिजम तू जैसी थर्ड ग्रे तो हमें भी देरी तरह बीट शड़क पैसी रिल बनानी चाहिए और भूतनी मारी हरिल में यह क्या करती है यह क्लिए बिना तेरा एक वी रिल वाइरल नहीं होगा इसी बात का डर है ना जानवरे की खड़े निपल प्रिके जाले खड़े हो जाते है ति लिटरली हैंग अफोट ऑनिट लैट यू के लिटरली हैंग लेहंगा आउनीट आज मैं इसी सारी शोपिंग किये पैसा पता है को इसा है रंडी बाजी से रंडी बाजी अवे चिमकंडी तो यह लाइब क के बताना जरूरी है तो कहीं से भी कमा कमाना जरूरी वैसे काई मुझे नहीं लगता है इस थोड़े पर कोई भी लॉंड आपना एक रुपिया भी खड़ करेगा क्योंकि आजकर खुद सरकार ने प्रोस्टिट्यूशन को लीगल कर दिया वेल गाईज आज के लिए इतना अगभाई